हेलो दोस्तों स्वागत आपका एक्जाम ग्रीड उट चैल में मेरा नाम अंकुष इसमें दोस्तों इस केस्टन को जो है हम सॉल्व करने वाले हैं यहाँ पर जो है उप्सन दिये गए तो इन में से कौन सा उप्सन सही होगा वो हमें बताना है सेंपल केस्टन है दोस्तों वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं ए अकेला कीसी काम को बारा दिनों में कर सकता है ए और बी मिलकर उसी काम को जो है आठ दिनों में कर सकते है तो अगर B अकिला उस काम को कितने दिनों में करेगा यानि कहने की बात है कोई काम है A उसको 12 दिन में कम्पलीट करता है A और B दोनों मिलकर उसको 8 दिन में कम्पलीट करते है अगर B को वो काम सोप दिया जाए तो कितने दिन में उसको खतम कर देगा अब देखिए इसने बोला है A जो है काम को 12 दिन में कर लेता है A पलस B यानि A और B दोनों मिलकर काम को 8 दिन में खतम कर देते हैं ठीक है अब काम हमें पता नहीं है तो हमें क्या करना है LCM लेना पड़ेगा LCM एक ऐसी संख्या जो दोनों से बाग हो और सबसे छोटी संख्या हो ऐसी कौन सी है 24 है ठीक है ये किस लिए लेते हैं ये कारियक्स मता देखने के लिए अब मान के चलते हैं 24 काम है अगर वो A को दिया जाएगा तो A कितने दिन में करता है 12 दिन में करता है यानि हर रोज कितनी काई काम करेगा दो एक काई काम करेगा अगर A भी को दोनों को दिया जाए तो A कितने दिन में काम करते हैं ये आठ दिन में काम करते हैं यानि 24 काम के हिसाब से हर रोज कितना काम करेंगी ये करेंगे जी, तीन यानि इनकी कारियक समता कितनी आ गई ए की आ गई दो, ए भी की आ गई तीन, अब हमें बताना क्या है, बी अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा हमें ए का पता है दो है, ए भी का पता है ए पलस बी का पता है कितना है? 3 है. अब देखिए A की value कितनी है? 2 बस simply value put करनी है. 2 पलस B किसके बराबर होगा? 3 के. यानि B किसके बराबर आ जाएगा? 1. ठिक है? जो B की कारियक्स मता होगी, वो होगी हर रोज की A की काई. काम कितना है? दोस्तों, काम है 24 इकाई. तो हमें दिन कैसे निकालते हैं जो टोटल काम है, उसको हम बाग दे देते हैं, एक दिन की कारियक्स मता के साथ, यानि B का निकालना है, B की एक दिन के कारियक्स मता है 1, तो कितना है जाएगा? 24. तो 24 दिन में जो है, B उस काम को पूरा कर देगा. तो इस तरह से करने हैं इस टाइप के question. वीडियो पसना ह आज़े लाक शेयर सब्सक्राइब ज़रू करें, थैंक्स फॉर वाचिंग.